आम तोरते असी किसे ना किसे खबर दा जिकर कर देयां आईने दे विच जां किसे ना किसे इतिहासक ताथ दा जिकर कर देयां कोई पॉजिटिव नियूज या कोई नवी खोज या कोई नमा पेपर अगर पड़न नों मिलिया होवे ते ओ तोर डिनल मैं आम तोरते सांजा कर अज़ दे हाड़ा कुछ एह जाए के ए शॉर्ट स्टोरी कहानी निक्की कहानी जड़ी तो अड़ विच उशायद कई साथिया ने पड़ी वी होवे एक पल विच ही दास दिया के किड़ी कहानी के डिया दासर लेख किया ते लेख कौन ने पर हर वारी जड़ों एक कहानी में बढ़ दिया ते इस कहानी दे जरिये जमें साहत हमेशा कर दाई है साधे अंदर कुछ अजेया पावनामा ज़े जज़बात दा हड लेके आंदा है जड़ा सी कई वरी बियान नी कर सकते अदारत एहे तथां ते है पर लेखक दी कलपना ने किस तरावना तथा नो आप उच रलाया बस एक कहानी उसे दा नमूना है कहानी दा ना है करामात करामात सरदार करतार सिंग दुगल दी कहानी है करामात कहानी शुरू कुछ योहन दी है करामात ते फेर बाबा नानक विचरदे होए हसन अबदाल दे जंगल विज्जा निकले गर्मी डाडी सी चिचलान दी होई तोप जिमेकां दी आख निकल दी होवे चुवाँ पासे सुमसान पत्थरी पत्थर रेती रेत चुलसियां हुयां चाडियां सुक्के होए द्रखत दूर दूर तक कोई बंदा बन आदम नजरी नहीं सी ओंदा ते फेर अम्मी मैं हुंगारा पर्या बाबा नानक अपने त्यान विच मगन तुर्दे जारे सन के मरदाने नू प्यास लगी पर उत्थे पानी कित थे बाबे ने क्या मरदाने आ सबर कर ला अगले पिंट जाके तू जितना तेरा जी करे पानी पी लवी पर मर्दानेनों ते डाड़ी प्यास लगई होई सी बाबा नानक इस सुन के फिकर मंध होई इस जंगल विच पाणी ता धूर धूर तक नहीं सी ते जदों मर्दानना अडी कार बैठ दा ते सब लेई बड़ी मुश्किल करदन दा सी बाबे फिर समझाया मर्दानेया इथे पाणी किते वी नहीं तू सबर कर ले रब दा पाणा मन पर मर्दानना ते उत्थे दा उत्थे ही बैठ गया एक कदम होर उस तों अगेनी सी तुरिया जान्दा बाबा डाड़ा जेच पया गुरुनानक मर्दाने दी जिदनू वेख वेख मुस्कुराओं दे हैरान पैहन दे आखर जो तू बाबे ने मर्दाने नू किसे काउली ते आउन्दे ना विख्या ते उ अंतर त्यान हो गए जो तू गुरुनानक दी आख खुली मर्दाना मच्छी वांग दड़फ रहा सी सत्गुरुनानों वेख के मुस्कुराए ते कैन लगे पाई मर्दाने आ इस पहाड़ी उत्ते को कुटिया है जिस विच वली कंदारी ना दा दर्वेश रेंदा है जे तू मोदे कोल जाएं ते ते नू पाणी मिल सकता है ये सिलाके विच बस उदा खुँ पाणी नल परया होया होर किते वी पाणी है नी ते फेर अम्मी मैं बेचैन हो रहां साई जानन ली के मर्दाने नू पाणी मिल दा है के नही मर्दाने नू प्यास डाड़ी लगई होई सी सुन दियां सार पहाड़ी वल दोड़ प्या कड़क दी दुपैर उद्रों प्यास उद्रों पहाड़ी दा सफर साहो साही पसीनों पसीन होया मर्दाना बड़ी मुश्कल नाल पहाड़ी उत्ते पुझा वली कंदारी नो सलाम करके उन्हें पानी ले बेंती कीती वली कंदारी ने खुवाल इशारा कर देता जदो मर्दाना खुवाल जान लगा ते वली कंदारी दे मन विच को जाया ते उन्हें मर्दाने तो पुछया पढ़े लोका कितों आया है मर्दाने क्या मैं नानक पीर दा साथी यां असी तुर्दे तुर्दे इधर निकले यां मैंनो प्यास डाड़ी लगई है ते पाणी हेठा के ते है नी बाबे नानक दा ना सुन के वली कंदारी नू डाडा क्रोध आ गया ते मर्दाने नू अपने कुटिया विच्चों उंच दा उंच बार काड़ देता थक्या हारया मर्दाना हेठा बाबे कोड़ा के फर्यादी होया बाबे नानक ने उस तु सारी विथ्या सुनी ते मुस्करा पे मर्दाने आ तु एक वार फेर जा बाबे नानक ने मर्दाने नू सला दिती एस वार तु निमर्ता नाल चिका दिल लेके जा आखी मैं नानक दर्वेश दा साथी या मर्दाने नू प्यास डड़ी लगी सी पाणी होर किते है नी सी खपदा क्रिजदा शिकायत करदा फेर उत्ते तुर्प्या पर पाणी वलीकंदारी ने फेर ना दिता मैं काफर दे साथी नू पाणी दी चुली वी नी देनी वलीकंदारी ने मर्दाने नू फेर उंज दा उंज मोड दिता जदो मर्दाना एस वार हेठा आया ते उदा बुरा हाल सी उदे होठां हुटते पेपडी जम्मी होई सी मूँ उते त्रेलियां छुटियां हुएं सन इंज जापता सी के मरदाना बस कड़ी है के पल बाबे नानक ने सारी गल सुनी ते मरदाने इनू तन निरंकार कहके एक वार फेर वली कोल जान लेकिया हुकम दा बदा मरदाना तुर्पया पर उनू पता सी के उस दी जान रस्ते विच ही किते निकल जाएगी मरदाना तीसरी वार पहाड़ी दी चोटी हुटते वली कंदारी दे चर्ना विच जाडगा क्रोध विच बल रहे फकीर ने उस दी बेंती नू एस वार वी ठुकरा दिता नानक अपने आपनू पीर कहोंदाया ते अपने मुरीद नू पाणी दा कोट नी प्या सकदा वली कंदारी ने लख लख सुनावतां सुटिया मरदाना एस वार जदो हेठां पुझा ते प्यास विच बे बनं बाबे नानक दे चर्णा विच उभि होश होग्या गुरुन आनक ने मरदाने दी कांडू ते हाथ पहर्या उनू हांसला दिता ते जदो मरदाने ने आख खोली ते बाबे ने उनू सामने पत्थर पुटन लिक्या मदानेने पथर पुट्टिया ते हेठों पाणी दा चर्ना फुट निकलया जिमें नहर पाणी दी वगन लग पई ते वेखदेया वेखदेया चौँ पास से पाणी ही पाणी हो गया इनने विच वलीकंदारी नो पाणी दी लोड पई खुव इच वेख़े ते पाणी दी सेपवी नी सी वलीकंदारी बड़ा जिच होया उन्हों बड़ी हरानी होई बड़ा अचरज होया ते हेठां पहाडी दे कदमा वेच कठे वागरे सी चश्मे फुटे होय सी दूर बहुत दूर के कर हेठां वलीकंदारी ने विख्या के बाबा नानक दे उदा साथी बेट्थे होय सन गुसेच आके वली ने चटान देख टुकडे नो अपने पूरे जोर नाल उत्तों रिड़िया इंज पहाडी दी पहाडी नो अपने वल रिड़ियों दी वेख के मरदाना चिचला उठया बाबे नानक ने ट्रम में नाल मरदाने नो तन निरंकार कैन लीक्या ते जदो पहाडी दे टुकडा बाबे दे सेर कोलाया गुरुनानक ने उन्हों हाथ देके अपने पंजे नाल रोक लिया ते हसन अब दाल विच जिदा नाहों पंजा सैब है अजे तीक पहाडी ते टुकड़े होते बाबे नानक दा पंजा लगा होया है मैंनू ए साखी डाड़ी चंगी लागरी सी पर जदों मैं एह हाथ नाल पहाडी रोकन वाली गल सुनी ते मेरे मूदा स्वाद फिका जा हो गया एक इस तरह हो सकदा सी कोई आदमी पहाडी नू किस तरह रोक सकदा है ते पहाडी विच अजे इतीक बाबे नानक दा पंजा लगा होया है मैंनू जरा ना इतबार होंदा बाद ची किसे ने खुण देता होना है मैं अपनी मान आल किना चेर बहस करदा रहा मैं ए ते मान सकदा सांके पत्थर हिटों पाणी फोटा आवे साइंस ने कई तरीके कड़े ने जिना नाल जिस थां पाणी होवे उदा पता लाया जा सकदा है पर किसे इंसान दा रिडी आ रही पहाडी नू रोक लाना मैं ए नहीं मन सकदा सां मैं नहीं मन दा सां ते मेरी मां मेरे मूँ अलवेख के चुप कर गई कोई रिडी आ रही पहाडी नू किमें रोक साकदा है मैंनू जदों विए साखी दा ख्याल होंदा ते मैं फिक्की जी हासी हास दिन्दा कई वरी गुर्द्वारे विचे साखी सुनाई गई पर पहाडी नू पंजे नाल रोकन वाली गल उत्ते मैं हमेश सिर्मार दा रहीं दा ए गल में थो नहीं सीमन नी जांदी एक वारी है साखी सान। स्कूले सुनाई गई पहाडी नू पंजे नाल रोकन वाले हिससे होत ते मैं अपने उस्ताद नाल बैसन लग पया करनी वाले लोकनाली कोई गिल मुश्ktन नी हुन दी साथे उस्ताद ने मैंनू क्या ते फिर मैंनू चुप करवा देता मैं चुप हो गया पर मैंनू इतबार नहीं सी ओंदा आखर पहाडी नू कोई के में रोख सकता है मेरा जीच ओंदा मैं जोर जोर दी चीख चीख के कमा बहुत दिन नहीं सन गुजरे कि आसी सुनेया पंजे साहिब साका हो गया है उना दिना विच साके बड़े हुंदे सअन जदो भी कोई साका हुंदा मैं समझ लेंदा आज इसाधे का रोटी नहीं पकेगी ते रात नूँ पुझे सोना पैगा पर इस साका हुंदा की है ये मैंनों नहीं सी पता साड़ा पिंड पंजा साहिब तों कोई ज्यादा दूर नहीं सी जदों एस साके दी खबर आई मेरे माँ जी पंजा साहिब लई तुरपे नाल मैं सामे थो निक्की पैंड सी पंजा साहिब दा सारा रस्ता मेरी माँ दी आख नहीं सुकी असी हैरान सा इस साका हुंधा की ये ते जदों पंजा साइब बुझे असी एक अजीब कहाणी सुनी दूर किते एक शेर विच फ्रंगी ने निहत्थे हिंदुस्तानिया उत्ते गोडी चला के कई लोकानू मार सुट्टिया सी मरनवालें विच नौजवान वी सन बुड़े वी सन ते जड़े बाकी रह गए उन्हों नूं गड़ी विच पाके किसे होर शेर दी जेल चेपे जया जा रहा सी कैदी पुखे सन प्यासे सन ते हुकम एसी के गड़ी नू रस्ते विच किते वी ना ठहराया जावे जदों पंजा साहिब एख अबर बुजी जिस किसे ने सुनिया लोकानू चारी कपड़ी आग लग गई पंजा साहिब जिथे बाबा नानक ने आप मरदाने दी प्यास बजाई सी ओस शेर तों गड़ी दी गड़ी परी प्यासयां दी लंग जाए पुख्यां दी लंग जाए मजलूमा दी लंग जाए एक भी हो सकदा सी ते फैसला होया के गड़ी नू रोक्या जाएगा स्टेशन मास्टर नू अर्जी पाई गई टेली फूना खड़कियां तारा गईयां पर फरंगी दा हुकम सी गड़ी रस्ते विच किते नहीं खड़ी किती जाएगी ते गड़ी विच अजादी दे परवानने देश पगत हिंदी पुखे सन उनाली पाणी दा कोई परबांध नहीं सी गड़ी ने पंजा साहिब नहीं रुकना सी पर पंजा साहिब दे लोकां दा एफैसला अटाल सी के गड़ी नूँ जरूर रोक लैना है ते शेर वासियां ने स्टेशन उत्ते रोटियां दे खीरां दे, पूड़ां दे, दालां दे टेर लादते पर गड़ी ता हनेरी दी तरह आएगी ते तुफान दी तरह निकल जाएगी उनू किमें रुक्या जाए ते मेरी माँ दी सहेली ने सानू दस्या ओस था पटड़ी उत्ते पहला ओ लेटे मेरे बच्चेयां दे बिता फिर उना दे नाल उना दे होर साथी लेट गए उना तो बाद असी पत्नियां लेटियां फिर साधे बच्चे ते फिर गड़ी आई दूरों चीक दी चिचलां दी सीटियां मार दी होई अजे दूरी सी के मठी पै गई पर रेल सी कलोंदियां कलोंदियां ही कलोंदी मैं वेक रही सी के पईये उना दी छाती हुत्ते चड़ गए फिर उना दी नाल दे दी छाती हुत्ते फिर मैं अखा मीट लिया मैं अखा खोली है ते मेरे सिरुते गड़ी खलोती सी मेरे नाल तुड़क रही है चाती है विच्चों तान निरंकार तान निरंकार दी आवाज आ रहे सी ते फेर मेरे वेखद्यां वेखद्यां गड़ी मुड़ी गड़ी मुड़ी ते पैया हेट आया हुआ लाशा तुकड़े तुकड़े हो गिन्या मैं अपने अख्षी लहुदी वगी होई नदीनों वेख्या वागदी वागदी किन्नी दूर एक पक्के बने नाले दे पुल तक चली गई सी ते मैं हका बक्का है रान सां मैं थो एक बोल ना बोल लिया गया सारा दिन मैं पाणी दा कुट ना पी सक्या शामी जदों सी वापस आ रहे सा रस्ते विच मेरी मा ने मेरी छोटी पैन नू पंजा साइब दी साखी सुनोनी शुरू कर दिती कि में बाबा नानक मरदाने नाले इस पास से आए कि में मरदाने नू प्यास लगई कि में बाबे ने वली कंदारी कोल मर्दानने नू पाणी लेपेजिया कि में वलीकंदारी ने तिन वार मर्दानने नू निराश वापस कार देता कि में बाबे नानक ने मर्दानने नू पथर पुटन लीकिया कि में हेठों पाणी दा चश्मा फुट पया ते वलीकंदारी दे खूदा सारे दा सारा पाणी हेठा खिचे होया आगया फिर किमें गुस्से विच वली कंदारी ने उत्तों पहाडी दा टुकडा रेड़िया किमें मर्दाना कबराया पर बाबे नानक ने तन ने रंकार के कि अपने हाथ नाल पहाड दे टुकडे नू ठल लिया पर पहाड नू कोई किमें रोक सकता है मेरी छोटी पैंडने सुन दे सुन दे चट मानों टुक्या क्यों नहीं कोई रोक सकता मैं विच्चों बोल पया हनेरी वांग उठदी होई ट्रेन नू जे रोक्या जा सकता है ते पहाड दे टुकडे नूँ कोई क्यों नी रोक साकदा। ते फेर मेरी यां अखाँ विच्चों छम छम अत्रूवगन लगबै गरनी वाले उन्ना लोकां ले। जिनाने अपनी जान उत्ते खेड के ना रुखन वाली ट्रेन नू रोक ले आसी। ते अपने पुखे पाणे देश वासी आनू रूटी खवाई सी, पाणी पहंचाया सी। कराणी है